Hello student, S N professional classes से मैं अहमद गुप्ता आज आपके लिए लेके आया हूँ बेटा आपका जो सेकंड सेमेस्टर में को करिकुलर सब्जेक्ट है तीनों स्ट्रीम के लिए B A B com B S C के लिए उसका paper first aid and health का जो पेपर पूछा गया है बी कॉम एग्जामिनेशन में 2022 के सत्र में, उसके फुल क्वेश्चन का सॉल्यूशन, क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। जो क्वेश्चन पूछा गया है, फर्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक सहायता के एबीसी नियम में बी का क्या तात्पर्य है? प्राथमिक सहायता के एबीसी नियम में बी का क्या तात्पर्य है? तो पहले तो हमारे को एबीसी की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, तभी हम ए, बी और सी का अलग अलग मीनिंग बता पाएंगे। जरूरी नहीं है आपसे आगे एग्जामिनेशन में बी का मतलब पूछे, ए का पूछ सकता है, सी का मतलब पूछ सकता है, तो इसलिए हमारे को फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। तो बेटा एबीसी में ए का मतलब है एयरवे, बी का मतलब है ब्रीथिंग और सीपीआर का मतलब है, सी का मतलब है CPR, airway, breathing and CPR. तो यहाँ पे हमारे से बी का मतलब पूछा है तो बी का मतलब आ जाएगा ब्रीथिंग, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आएगा। और स्टूडेंट सीपीआर का मतलब होता है कार्डियोपुल्मोनरी रेसिसेशन, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है इस क्वेश्चन से संबंधित, आप इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। और साथ ही साथ स्टूडेंट्स आगे वाले एग्जामिनेशन के लिए ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है हमारा है कि विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस, वर्ल्ड first aid डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो ध्यान रखेंगे वर्ल्ड first aid डे हर साल सितंबर महीने के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है। ध्यान रखेंगे कब मनाया जाता है, सितंबर महीने के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है। और वर्ल्ड first aid डे की जो शुरुआत की गई थी वो I F R C, I F R C का मतलब है international federation of red cross ने सन 2000 में की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, first aid शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? दिए गए ऑप्शन में जो करेक्ट आंसर है वो है हमारा option number A, Saint John ambulance association. Saint John ambulance association, option number A इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीपीआर में शामिल है, सीपीआर में क्या शामिल है? ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी डी, तो इसके अंदर जो करेक्ट आंसर है वो है chest compression and rescue breath, सीने में संकुचन और बचाव सांस जो है सीपीआर में शामिल होते हैं। और सीपीआर की फुल फॉर्म अभी आपको बताई थी, कार्डियोपल्मोनरी रेसिसेशन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस किस माह में मनाया जाता है? अभी बताया था, सितंबर महीने के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है। ठीक है बेटा, तो इसलिए इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी रोगी की स्थिति की जांच करते समय सबसे पहले क्या करना चाहिए? तो स्टूडेंट इसका जो करेक्ट आंसर है वो है पीड़ित से बात करें और उसके कंधे को हिलाएं। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा दिल का दौरा पड़ने का सबसे आम लक्षण है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है सीने में दर्द होना। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन इंजेक्ट किया जाता है सबक्यूटेनियस में। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट डिग्री बर्न के लक्षण क्या है? मामूली सूजन, त्वचा पर लाली या दोनों ए और बी, ये दोनों जो है फर्स्ट डिग्री बर्न के लक्षण है, मामूली सूजन और त्वचा पर लाली आना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ये जिनेवा में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीजी का टीका क्यों लगाया जाता है? बीसीजी का टीका क्यों लगाया जाता है? ये टीबी के लिए लगाया जाता है, टीबी के इलाज के लिए लगाया जाता है। और बीसीजी जो है इसकी जो फुल फॉर्म है वो है बेसाइल कैलमाइट ग्यूरिन। ये एक वैक्सीन है जो कि टीबी, यानी कि टीबी की फुल फॉर्म क्या है? ट्यूबरकुलोसिस डिसीज, इसके लिए लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा मानसिक रोग है? निम्नलिखित में से कौन सा मानसिक रोग है? तो अल्जाइमर और डिमेंशिया ये दोनों ही मानसिक रोग है, अर्थात ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वयस्क मानव शरीर में कुल कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? ये 206 हड्डियां पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त को छानकर शुद्ध करने वाला मानव अंग कौन सा है? तो मानव अंग है किडनी। किडनी का काम क्या है? रक्त को छानकर शुद्ध करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट किस वर्ष लागू किया गया था? ये 1986 में लागू किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोविज्ञान शब्द आया था, कब आया था, कहाँ से आया था? इटालियन से, ग्रीक से, लैटिन से या स्पेनिश से? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ग्रीक से। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वास संबंधी रोगों के मुख्य कारण कौन से? धूम्रपान, वायु प्रदूषण, दोनों ए और बी। तो इसका क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो दोनों आ जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, थ्री डी मोल्ड से कौन सी पट्टी बनाई जाती है? थ्री डी मोल्ड से कौन सी पट्टी बनाई जाती है? ये किरिगामी पट्टी बनाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हानिकारक पराबैंगनी किरणों से त्वचा की रक्षा क्या करता है? तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है मेलेनिन। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दर्द कम करना डैश का पहला उद्देश्य है। दर्द कम करना किसका पहला उद्देश्य है? तो ये प्राथमिक उपचार का पहला उद्देश्य दर्द कम करना होता है। शरीर का दूसरा सबसे बड़ा अंग कौन सा है? ये यकृत कहलाता है, लीवर। लीवर जो है शरीर का दूसरा सबसे बड़ा अंग कहलाता है। तो बेटा पहला सबसे बड़ा अंग कौन सा कहलाता है? तो शरीर का सबसे पहला बड़ा अंग स्किन कहलाती है हमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में कितनी अंगुलस्थियाँ होती हैं? मानव शरीर में कितनी अंगुलस्थियाँ होती हैं? ये चौदह होती हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं, जी ए डी का क्या अर्थ है? जी ए डी का क्या अर्थ है? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है जनरलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर, सामान्यीकृत चिंता विकार। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया एग्जाम में? महिला के बाह्य जननांग के रूप में जाना जाता है, किसे जाना जाता है? योनिमुख को। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, किडनी एक दिन में कितना पानी फिल्टर करती है? ए बी सी डी दिए गए हैं ऑप्शन, तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है 200 लीटर। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पट्टी को सुरक्षित रखने के लिए सुरक्षा पिन प्रदान की जाती है? त्रिकोणीय पट्टी को। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्राथमिक चिकित्सा में एमएमआर का क्या अर्थ है? ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी डी। तो स्टूडेंट्स इसका जो करेक्ट आंसर है वो है mouth to mouth respiration, option number B इसका करेक्ट आंसर है। और अगर ये ऑप्शन ना दिए गए हों तो ये ध्यान रखेंगे, एमएमआर का मतलब दूसरा क्या होगा? मेसल्स, मम्स एंड रूबेला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सामान्य शरीर का तापमान कितना होता है? सामान्य शरीर का तापमान 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर डैश के माध्यम से यौन शिक्षा शुरू की जा सकती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो शारीरिक शिक्षा के साथ एकीकरण करके, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉपर टी का क्या कार्य है? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है निषेचन को रोकता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट फुल फॉर्म पूछी गई है, डी ए एल वाई का क्या अर्थ है? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है disability adjusted life year, option number C इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, टी एम आई का क्या अर्थ है? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है temporomandibular joint, option number A इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वयस्क व्यक्ति के मस्तिष्क का औसत भार लगभग कितना होता है? तो स्टूडेंट्स एक वयस्क व्यक्ति के मस्तिष्क का जो औसत भार होता है वो 1600 ग्राम होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट फिर से फुल फॉर्म पूछी गई है, पी एस एन एस का क्या अर्थ है? तो स्टूडेंट्स इसका जो है पैरासिम्पैथेटिक तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किडनी का आकार कैसा होता है? किडनी का आकार कैसा होता है? किडनी का आकार सेम के आकार का होता है, बीन शेप्ड होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गर्भ निरोधन की एक विधि है? आई यू डी एस इसकी एक विधि है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्भावस्था का अंतिम चरण क्या कहलाता है? ये अंतिम चरण विभाजन अवधि कहलाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलएसडी एक शक्तिशाली मतिभ्रम है जिसे सबसे पहले संश्लेषित किया गया था 1938 में। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। एलएसडी की फुल फॉर्म याद कर लेंगे, लाइसर्जिक एसिड डाई एथिलामाइड इसकी जो है फुल फॉर्म है। आप इसको भी अच्छे से तैयार कर लेंगे, अपने नेक्स्ट एग्जामिनेशन के लिए पूछा जा सकता है आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंखें लगभग गोलाकार होती हैं जिनका व्यास लगभग कितने होता है? तो स्टूडेंट्स इनका जो आकार होता है 2.5 सेंटीमीटर होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका शीतदंश से संबंधित। शीतदंश को यह भी कहा जाता है, शीतदंश को क्या कहा जाता है? कोल्ड बर्न कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है student C N S full form पूछी गई है, सी एन एस का क्या अर्थ है? तो ध्यान रखेंगे सी एन एस का जो अर्थ है वो है central nervous system. Option number B इसका करेक्ट आंसर है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जामिनेशन में, आप इनको अपने नेक्स्ट एग्जामिनेशन के लिए अच्छे से तैयार कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी दवा प्राथमिक उपचार में दर्द के लिए देनी चाहिए? तो ऑप्शन दिए गए हैं आइबुप्रोफेन, मेट्रोनिडाजोल, पैरासीटामोल और दोनों ए और सी, इबुप्रोफेन और पैरासीटामोल, ये दोनों देनी चाहिए। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटी आंत की लंबाई होती है, छोटी आंत की लंबाई कितनी होती है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है 22 फीट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मस्तिष्क की रक्त आपूर्ति में व्यवधान के कारण मस्तिष्क के कार्य में अचानक कमी आना, ये क्या कहलाएगा? ये स्ट्रोक कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य विषाक्तता जीवाणु के कारण होती है। खाद्य विषाक्तता जीवाणु के कारण होती है जो कि डैश के कारण भोजन में फैल जाता है। किसके कारण भोजन में फैल जाता है? खाना पकाना या संग्रह, अनुचित हैंडलिंग, भोजन की अधिक मात्रा। तो ये खाना पकाना या पकाने के बाद उसे संग्रह करके रखना, स्टोरेज रखना और अनुचित हैंडलिंग के कारण, ए और बी दोनों सही हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वयस्क मस्तिष्क निम्नलिखित से बना होता है, चार प्रमुख भागों से बना होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है, ऑर्गन कौन सा होता है? तो शरीर का जो सबसे बड़ा ऑर्गन है वो स्किन कहलाती है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंभीर रक्त स्राव के लिए प्राथमिक उपचारकर्ता को सबसे पहले क्या करना चाहिए? तो उसे सबसे पहले साफ कपड़े या हाथ से सीधा दबाव डालना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? वेस्टिबुलर ग्रंथियों को बार्थोलिन ग्रंथियां भी कहा जाता है, ये बिल्कुल ठीक है। पेरिनियम एक त्रिकोणीय क्षेत्र है जो वृहद भगोष्ठ से गुदा नहर तक फैला होता है, ये भी बिल्कुल ठीक है। हमारे से क्वेश्चन क्या पूछा है जो कि सत्य नहीं है। पहला दूसरा दोनों सत्य हैं। नेक्स्ट है, गर्भाशय पेशिया स्तर गर्भाशय भित्ति की सबसे मोटी परत होती है, ये भी बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट है, गर्भाशय नलिका चौड़ी लिगामेंट से ढकी होती है, ये गलत है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है option number D. Next question है, डैश के अनुसार सामान्यतः मानसिक स्वास्थ्य संपूर्ण व्यक्तित्व का पूर्ण सुव्यवस्थित कार्य है। तो दिए गए ऑप्शन में जो करेक्ट आंसर है वो है हेडफील्ड का, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निरंतर अवसादग्रस्तता को यह भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है निरंतर अवसादग्रस्तता को? डिस्थीमिया अवसाद, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य तिमाही गर्भपात के लिए इस्तेमाल की जाने वाली कौन सी दवाई है? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है मिफेप्रिस्टोन, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों और हल्के वजन के हताहतों के लिए को ले जाने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है? तो स्टूडेंट्स पालना विधि का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वयस्क मानव में आरबीसी का निर्माण होता है किसके द्वारा होता है? तो स्टूडेंट्स ध्यान रखेंगे, इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है अस्थि मज्जा के, बोन मैरो के द्वारा। और आरबीसी की फुल फॉर्म क्या होती है? रेड ब्लड सेल्स होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पुरुष में प्राथमिक यौन अंग है? ए बी सी डी। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है वृषण, टेस्टिस, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूछा गया एग्जामिनेशन में, निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन हृदय तथा श्वास संबंधी केंद्र और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है neurotoxin A, option number A इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किडनी की क्रियात्मक इकाई है, किडनी की क्रियात्मक इकाई कौन सी है? नेफ्रॉन, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन्म के समय नवजात शिशु की लंबाई कितनी होती है? जन्म के समय नवजात शिशु की लंबाई कितनी होती है? 45 से 55 सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो वर्ष के अंत तक बच्चों के कितने दांत निकल आते हैं? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है बीस, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, योनि डायाफ्राम की क्रिया है ए बी सी डी। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, शुक्राणु को अंडाणु के संपर्क में आने से रोकना, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा यौन संचारित रोग नहीं है? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है यक्ष्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एगोराफोबिया क्या है? एगोराफोबिया क्या है? यह खुली जगह का डर है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कॉर्पस ल्यूटियम डैश के स्राव का स्रोत है। ए बी सी डी में से इसका करेक्ट आंसर क्या है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C progesterone, option number C इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, गर्भ निरोधक की क्रिया है डिंब वाहिनी में अंडों के तेजी से पारित होने को रोकना, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृत्रिम श्वसन को डैश के रूप में जाना जाता है। किसके रूप में जाना जाता है? तो स्टूडेंट्स यह हृदय फुफ्फुसीय पुनर्जीवन के रूप में जाना जाता है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वंद्वात्मक व्यवहार परक चिकित्सा में कितना समय लगता है? तो स्टूडेंट्स इस चिकित्सा में जो समय लगता है वो एक वर्ष लगता है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार के फ्रैक्चर में हड्डी एक तरफ से टूट जाती है और दूसरी तरफ से जुड़ी रहती है ताकि गैर फ्रैक्चर वाली हड्डी को मोड़ दिया जा सके? ऑप्शन दिए गए हैं ए बी सी डी, तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो है green stick fracture. Green stick fracture, option number B इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निषेचित कोशिका कहलाती है। कौन सी कोशिका निषेचित कोशिका कहलाती है? तो यह जाइगोट जो है निषेचित कोशिका कहलाती है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य और कल्याण कार्यक्रम कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ तिरपन में या उन्नीस सौ उनासी में? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है उन्नीस सौ बावन में। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिघात्मक के बाद अधि अभिघातक के बाद के तनाव विकार के लक्षणों में शामिल होगा। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है एक दर्दनाक घटना को फिर से जीना। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, पूछा गया एग्जाम में, किडनी डैश एंजाइम को स्रावित करके रक्तचाप को नियंत्रित करती है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है रेनिन। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संवेदी अंग नहीं है? त्वचा, आंख, मुंह या कान। तो ध्यान रखेंगे मुंह जो है संवेदी अंग की श्रेणी में नहीं आता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्त्री प्रजनन का अंग नहीं है? वीर्य नलिका। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्रपाद की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? ह्यूमरस कहलाती है, ह्यूमरस कहलाती है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, किडनी लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन को डैश स्रावित करके बढ़ाते हैं, एरिथ्रोपोइटिन के माध्यम से। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में निषेचन की प्रक्रिया कहाँ होती है? डिंबवाही नलिका में। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं स्टूडेंट्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नवजात शिशु में हीमोग्लोबिन का स्तर कितना होता है? नवजात शिशु में हीमोग्लोबिन का स्तर कितना होता है? अट्ठारह ग्राम परसेंटेज में होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भय का विकार एक प्रकार है। ए बी सी डी में जो इसका करेक्ट आंसर है वो है चिंता का। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुक्रजनक नलिकाएं निम्नलिखित के बाद केंद्रीय लुमेन विकसित करती है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है यौवन, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, निषेचन के कितने दिनों बाद इम्प्लांटेशन होता है? आठ दिन, सात दिन, छः दिन, पाँच दिन। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है सात दिन के बाद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवजात शिशु की हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो नवजात शिशु की हड्डियों की संख्या दो सौ सत्तर होती है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पुरुष द्वारा उपयोग किया जाने वाला जन्म नियंत्रण उपकरण है? ए बी सी डी में। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है निरोध, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार होता है। जन्म के समय एक शिशु के मस्तिष्क का भार कितना होता है? तीन सौ पचास ग्राम, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवसाद के लिए प्रथम पंक्ति उपचार कौन सा कहलाता है? तो प्रथम पंक्ति उपचार अवसाद रोधी कहलाता है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्भकालीन अवस्था लगभग कितने दिनों की होती है? गर्भकालीन अवस्था लगभग कितने दिनों की होती है? तो दिनों में अगर इसे रिप्रेजेंट करें तो दो सौ अस्सी दिन कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी नर स्तनधारियों में एक सहायक जनन ग्रंथि है? ए बी सी डी में जो करेक्ट आंसर है वो है प्रोस्टेट ग्रंथि, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, सर्वदाता रक्त समूह कौन सा कहलाता है? तो सर्वदाता रक्त समूह ओ ब्लड ग्रुप कहलाता है। नेक्स्ट है, डैश झूठी मान्यताएं हैं जो भ्रामक दिखाए जाने के बाद भी दूर नहीं होती हैं। भ्रम, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, एक्स एक्स गुणसूत्र पाए जाते हैं पिता में, माता में, माता पिता दोनों में या उपरोक्त में से किसी में भी नहीं। तो स्टूडेंट्स ये जो एक्स एक्स गुणसूत्र माता में पाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक अंतर्स्रावी ग्रंथि नहीं है? तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है लार ग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तेईस जोड़े, तिरालीस जोड़े, तैंतीस जोड़े या तिरपन जोड़े? तो ध्यान रखेंगे गुणसूत्रों की संख्या तिरालीस जोड़े होती है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, एक गंभीर मानसिक स्थिति जो वास्तविकता से संपर्क के नुकसान से संकेतित होती है उसे क्या कहा जाता है? उसे साइजोफ्रेनिया कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आनुवंशिकता का अणु है। आनुवंशिकता का अणु है ए बी सी डी में, तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है D N A. Option number A इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माता का प्रथम दूध कहलाता है? सफ़ेद, पीला, कोलोस्ट्रम या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है कोलोस्ट्रम। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स वाई गुणसूत्र पाया जाता है माता में, पिता में, माता पिता दोनों में, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो स्टूडेंट्स ये पिता में पाया जाता है। माता में एक्स एक्स गुणपुट गुणसूत्र पाए जाते हैं और पिता में एक्स वाई दोनों गुणसूत्र पाए जाते हैं, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जहर व्यापक रूप से अवशोषित होता है? व्यापक रूप से कौन सा जहर अवशोषित होता है? कार्बन रसायन वाले, कार्बनिक रसायन वाले। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर वर्ष दुनिया भर में कितनी महिलाओं की मृत्यु प्रसव या गर्भावस्था की जटिलताओं के कारण हो जाती है? तो ये है जो लगभग संख्या है वो 25 लाख के करीब है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जानवरों के काटने से कौन से लक्षण, कौन कौन से लक्षण दिखाई देते हैं? जानवरों के काटने से कौन कौन से लक्षण दिखाई देते हैं? सिर दर्द व बुखार, मुंह से झाग निकलना, जी मिचलाना, उल्टी होना या उपरोक्त सभी। तो ये सभी लक्षण पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रसव पूर्व प्रथा स्वस्थ गर्भावस्था में योगदान कर सकती है? पोषण, दैनिक विटामिन तथा फॉलिक एसिड, व्यायाम या उपरोक्त सभी, ये सभी पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिच्छू दंश के बाद कौन कौन से लक्षण दिखाई देते हैं? त्वचा के रंग में परिवर्तन, दृष्टि समस्या, ए और बी दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये ध्यान रखेंगे, बिच्छू दंश के बाद त्वचा के रंग में परिवर्तन और दृष्टि समस्या, ये दोनों पाए जाते हैं, अर्थात ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है हमारा, जिह्वा का मुख्य कार्य क्या है? गंध की पहचान करना, स्वाद की अनुभूति करना, बाह्य वातावरण से सुरक्षा करना या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो स्टूडेंट्स ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है स्वाद की अनुभूति करना, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। तो स्टूडेंट्स ये थे हमारे हाँ पूरे सौ क्वेश्चन जो कि आपके बीकॉम के एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं co curricular subject first aid and health के। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने अन्य मित्रों के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो का बेनिफिट ले सकें। आपको आपके एग्जामिनेशन के लिए बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय स्टूडेंट।